Hello and welcome to digital CAD solutions, digital India का डिजिटल गुरु। मैं हूं Miraj Ansari, Autodesk certified CAD trainer. Welcome to the next session. इस सेशन में भी हम लोग गियर मेट के बारे में जानेंगे, बट पिछले टाइम पे हमने स्पर गियर के मेटिंग देखा और उसका सिंपल एनिमेशन देखा। इस बार हम बिवेल गियर का देखेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। यहाँ से मैं एक नया फाइल लेता हूँ। डायरेक्ट आप असेंबली में जाइए, पार्ट में मत जाइए, ओके कीजिए, ठीक है। ओके करने के बाद हमें ये क्लोज कर देना है। बिवल गियर किस तरह से दिखता है जरा सा मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ओपन करके आप जरा देख लीजिए बाबा हमारा बिवल गियर कैसा दिखता है। इसको मैं क्लोज कर देता हूँ and here we can see, आप देख सकते हैं this is the bevel gear and bevel gear pinion, ठीक है। और ये इसका स्टैंड, तो मैं स्टैंड भी बनाना बताऊंगा ऑन the spot. आप असेंबली में ही इसका ही इस्तेमाल करके आप ये स्टैंड बना सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको हर चीज़ बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए अल्टीमेटली ये हमारा टारगेट है, आप इसको कैसे बनाते हैं जरा देखते हैं, ठीक है। मैं इसको क्लोज कर देता हूं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप SolidWorks का प्रोफेशनल कोर्स करना चाहते हैं then आ जाइए गूगल में और टाइप कीजिए digital CAD solutions, digital India का डिजिटल गुरु। ये हमारा वेबसाइट है जहां से आप SolidWorks का कंप्लीट कोर्स, प्रीमियम कोर्स कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल भी ऑफर प्राइस में। आप देख सकते हो यहाँ पर आपको अप टू 90% का डिस्काउंट मिला हुआ है और आप देख सकते हैं 191 lectures are already uploaded and curriculum में जाके आप देख सकते हो ये सारे लेक्चर्स जो हमने अपलोड किए हैं इस कोर्स के लिए, ठीक है। इनरोल होने के पांच मिनट के अंदर ही आपके ईमेल आईडी पे प्रैक्टिस असाइनमेंट्स, बुक्स सब कुछ भेज दिया जाता है, ठीक है। आपको जब भी किसी भी तरह से परेशानी आती है then आप हमें इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं और अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। I hope ये कोर्स आपके लिए काफ़ी मददगार रहेगा इंडस्ट्री में प्रोफेशनली काम करने के लिए, ठीक है। और don't save करता हूँ, फिर से मैं एक नया फाइल लेता हूँ, assembly and then okay to it. अभी देखिए मुझे क्या करना है, इसको क्लोज करना है और इसको भी क्लोज करना है। अभी आप जाइए इसमें, इसको बोलते हैं डिज़ाइन लाइब्रेरी, और हमने पिछले सेशन में इसको खोल के रखा था, इसलिए इस सेशन में हमें पूरा प्रोसेस में नहीं जाना पड़ा। अगर आप जाना चाहते हैं तो ज़रूर जाइए टूल बॉक्स, और यहाँ से मैं आपको रिकमेंड करूँगा आईएसओ में जाइए और पावर ट्रांसमिशन में जाइए और गियर्स में जाइए, और ये हमारा स्ट्रेट बिवेल गियर, ठीक है। आप इसको ड्रैग कीजिए यहाँ पर और क्लिक कीजिए।
जैसे आप क्लिक करेंगे थोड़ी ही देर में इसका पूरा डेटा आ जाएगा और आप देख सकते हो इसका टोटल डेटा मैनेजर आ चुका है। आप देख सकते हैं इसमें हमें अपने हिसाब से, अपने ज़रूरत के हिसाब से सब कुछ डालना है। हमें यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट मॉड्यूल 20 दिया है, आप यहाँ से कुछ भी आ सकता है। लास्ट टाइम में अगर आपने, चलो मैं 14 ले लेता हूँ। ओके, ये हमारा मॉड्यूल नंबर 14। ये साइज डिसाइड करता है आपका बिवेल गियर का साइज क्या होगा। और दूसरी चीज़ ये है कि आप ज़रा सा सोच समझ के डेटा इंटर कीजिएगा, ठीक है। और नंबर ऑफ टीथ सपोज मैं यहाँ से ले लेता हूँ 40, ठीक है, ज़्यादा नहीं लेता मैं, 40 लेता हूँ। ये आपका पीसी जो है लटक जाएगा नहीं तो ज़्यादा लीजिएगा तो, ठीक है। हालांकि आपको जितनी की ज़रूरत है उतना लीजिए आप, है ना। ये हमारा देख लो 40 आ चुका है, ओके। और यहाँ पर पिनियंस नंबर ऑफ टीथ, यहाँ पर इसका आप हाफ ले लो 20 का, यहाँ से आप सपोज 20 ले लेते हो, ओके। यहाँ पर टाइम लगता है थोड़ा सा लोड होने में। प्रेशर एंगल हम 20 ही रखते हैं। और ये देख लो हमारा फेस विड्थ होता है। फेस विड्थ बेसिकली यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस होता है। मैं यहाँ पर 200 कर देता हूँ, ओके, 200 का हो रहा है। धीरे धीरे ये सब कुछ सही हो जाएगा। ये 200 हो गया। अभी हब डायमीटर देखिए, यहाँ पर हब डायमीटर ये होता है, बहुत बड़ा दिख रहा है, तो आप क्या कर लो, ये हब डायमीटर जो है मैं 200 या 300 का रख लेता हूँ, ओके। ये हमारा 300 का हब डायमीटर हो गया, ओके। अभी माउंटिंग डिस्टेंस मैं 200 लेता हूं। देखिएगा नॉमिनल शाफ्ट डायमीटर 300 का है, इसलिए वो एरर आ रहा है। यहाँ पर अगर मैं 150 कर देता हूं तो हमारा परफेक्ट आएगा, क्योंकि होल और शाफ्ट दोनों का डायमीटर सेम हो जाने से ये प्रॉब्लम आ सकता है। तो आप देख सकते हो कितना कमाल का दिख रहा है हमारा, ठीक है ना। मैं ये जो फेस ज़्यादा नहीं लूँगा, मैं चलो 125 ले लेता हूँ। Okay, now looking great, yes it is looking very nice. आप देख सकते हैं। अच्छा, एक और चीज़ मैं देखना चाहूँगा, माउंटिंग डिस्टेंस 200 दिया है, मैं यहाँ पे 400 कर देता हूँ माउंटिंग डिस्टेंस, तो ये आप देख सकते हैं थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा हो गया तो 300 कर देता हूँ, 300, यस, ये हो चुका हमारा। अच्छा, एक और चीज़ है, ये देखिए नॉमिनल शाफ्ट डायमीटर बेसिकली ये होता है हमारा। और यहाँ पर कीवे अगर आपको रखना है तो रख सकते हो, देख लीजिए एक चाहिए कि दो चाहिए, आप यहाँ से डिसाइड कर लो। ये मेरा एक हो चुका, अगर आप दूसरे नंबर वाला लेंगे तो दो आ जाएगा। फिलहाल हमें इन दोनों में से एक भी नहीं चाहिए तो मैं इसको नन कर देता हूँ, एक भी नहीं चाहिए, ठीक है। ओके, देखिएगा मैंने मॉड्यूल जो है वो 14 लिया हुआ है और ये डेटा आपको याद रखना पड़ेगा जब आप पिनियन डिजाइन कीजिएगा तब, बाकी का और कुछ भी नहीं है, आपको याद रखना है तो आप एक काम कर लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो एक, है ना, कीबोर्ड से स्क्रीनशॉट मारिए और यहाँ पर आप पेंट में जाइए, ठीक है, एंटर कीजिए, कंट्रोल प्लस we कीजिए और ये देख लो हमारा पेंट में जाने के बाद ये डेटा हमारे पास है। इसको मैं थोड़े टाइम के लिए मिनिमाइज करता हूँ, यस, और बस हम इसको कर देंगे ओके, नो प्रॉब्लम, ठीक है। ये हमारा पहला बिवेल गियर इंसर्ट हो चुका है, ठीक है। दूसरा चाहिए क्या, ऑटोमेटिक Solidworks आपको ये दे देगा, दूसरा नहीं चाहिए तो आप यहाँ से क्लोज कर सकते हो। अभी ये पहला पार्ट होने की वजह से ये बाय डिफॉल्ट फिक्स रहेगा, बट हमें फिक्स नहीं चाहिए। आप इसको राइट क्लिक कीजिए और यहाँ से फ्लोट कीजिए और ये हमारा ऐसा हो चुका है फ्री। अब हम इसको थोड़ा सा मैकेनिज्म क्रिएट करने के लिए मेटिंग कर देते हैं। ये लिया मैंने मेट और इसको खोलता हूँ, यहाँ ओरिजिन में जाता हूँ और इस सिलेंड्रिकल फेस को सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ पर आपको कॉन्सेंट्रिक ले लेना है, ओके। और फिर बाद में आप क्या कर लो, टॉप प्लेन इसका ले लो और यहाँ से आप ये फेस को सेलेक्ट कर लो। बाद में हम देखेंगे क्या एडिटिंग करनी है क्या नहीं। सो स्पेस एंड आइसोमेट्रिक, अभी देखिए पूरी तरह से वर्टिकल आ रहा है प्रॉपरली। और याद रखिए प्लेन के साथ सिर्फ टॉप के साथ करना है फिक्स, बाकी ऐसे ही फ्री रहने देना है, नहीं तो ये घूमेगा नहीं फिर, ठीक है। अगर आप फ्रंट को फ्रंट के साथ मेट करेंगे, टॉप को टॉप के साथ मेट करेंगे, है ना, तो ये हमारा रोटेट नहीं होगा। तो हमें कैसा चाहिए, रोटेट होने वाला चाहिए, ठीक है। तो इसलिए ये अभी देखिए प्रॉपरली हमारा रोटेट हो रहा है, ये देख लो आराम से आप घुमा सकते हो और मोटर लगाएंगे तो और भी आसानी से ये घूमेगा, ठीक है। तो चलिए हमारा पहला काम हो चुका है। अब ज़रा मैं फिर से जाता हूँ इस पे और इस बार मैं स्ट्रेट बिवेल पिनियन लेता हूँ। पिछले टाइम में मैंने गियर लिया था, अभी पिनियन लेता हूँ। ड्रैग करता हूँ, क्लिक करने के बाद उसी तरह से डेटा हमें डालना पड़ेगा। याद रखिए हमें डेटा यहाँ से चेक करना है कि मॉड्यूल हमारा 14 है, आपको यहाँ से 14 लेना पड़ेगा।
नहीं तो टिथ टू टिथ मैच नहीं होने वाला है, ठीक है। अच्छा ओके, अभी यहाँ पर गौर से देखिएगा, ये हमारा 40 है ना, तो यहाँ पर हमें क्या करना है, 20 लेना पड़ेगा। ओके, उल्टा करना पड़ेगा, 20 ले लिया और यहाँ पर जो gear number of gear number of teeth 40 करना पड़ेगा। आपको ध्यान में रखना, ये हमने लास्ट टाइम में 40 लिया था, तो इसीलिए मैंने स्क्रीनशॉट मार के रख लिया है ताकि गड़बड़ी ना हो, ठीक है। बाकी का काम कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं करेगा। प्रेशर एंगल उतना ही रख लेता हूँ। फेस विड्थ जो है कितना लिया था हमने, फेस विड्थ जरा चेक कीजिएगा। फेस विड्थ हमारा 125 का था, तो आप यहाँ से 125 ले लो। Okay, and now hub diameter, hub diameter देखिए मैं इसके हिसाब से बहुत ज़्यादा दिख रहा है, तो आप इसको क्या कर दो, 200 कर दो, ठीक है। और ये जो है माउंटिंग डिस्टेंस 800 का है बाय डिफॉल्ट, मैं इसको 250 कर देता हूँ, ये छोटा हो जाएगा। ये काफ़ी छोटा हो गया तो मैं यहाँ पे 400 कर देता हूँ। Okay, looking nice. अब देखिएगा अगला स्टेप क्या होगा, nominal shaft diameter. Nominal shaft diameter इसका कितना है भाई, नॉमिनल शाफ्ट डायमीटर 150 का है, तो यहां से आपको 150 का ही ले लेना है, नो प्रॉब्लम। ये 150 ले लिया है, आप चाहो तो इसको ज़रा कम कर सकते हो। चलिए मैं यहाँ पर क्या कर देता हूँ, 100 कर देता हूँ, ठीक है। ये हमारा 100 का हो जाएगा नॉमिनल शाफ्ट डायमीटर, ये थोड़ा छोटा हो गया, ठीक है, ये 100 का है और बाकी का कुछ भी नहीं करना है, ठीक है, बस that's it, इतना ही करना है हम लोगों को और ओके कर देना है। ये सिस्टम ऑटोमेटिक आपको बोलेगा कि अगर आपको चाहिए तो एक और ले सकते हो, यहाँ पर ले लो, एक और चाहिए तो ले लो, एक और चाहिए तो ले लो, बट हमें दो ही चाहिए। मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। स्पेस एंड आइसोमेट्रिक, ये हमारे एक हो गया स्ट्रेट बिवल गियर, एक होता है पिनियन, दो पिनियंस हैं, एक गियर है, ठीक है। अभी मैं इसको ज़रा सा मूव कर लेता हूँ इधर और इसको भी मैं इधर कर लेता हूँ। ये सारे प्रोसेस जो है ध्यान में रखिएगा, नहीं तो गलती हो जाएगी फिर। आई बात समझ में? अब चलते हैं इसको प्रॉपरली हम असेंबल करते हैं ज़रा सा। हम्म, तो कैसे करेंगे असेंबल? इसको प्रॉपरली असेंबल करने के लिए हम लोगों को क्या करना है, ध्यान से देखिए, ये प्रोसेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको ये पहले वाले गियर को खोलना है और यहाँ से देखिए बेस रिवॉल्व का एक फीचर दिखाई देगा, यहाँ पे आपको क्लिक करके इसके जो एंटिटीज हैं यानी ज्योमेट्री है इसको आप शो कीजिए। ये देखिए इसका ज्योमेट्री शो होने लगा, आप इसको कोलैप्स कीजिए। फिर आप पिनियन में जाइए और उसी तरीके से यहाँ पर बेस रिवॉल्व में जाना है, फिर बेस इसकी भी ज्योमेट्री को शो कर देंगे। क्योंकि मैंने इसका कॉपी किया था इसलिए एक को शो करेंगे तो दूसरा ऑटोमेटिक शो होता है। क्लोज कर देते हैं।
अब चलते हैं आगे। अगला स्टेप क्या है, मैं इसमें मेटिंग में जाता हूँ और मेटिंग में जाने के बाद आप इसको सेलेक्ट कीजिए और इसका सेंटर किधर है, ये रहेगा, इसका सेंटर सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से आपको कोइंसिडेंट करके ओके कर देना है। ये हमारा पहला काम हो गया। दूसरा है, मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और फिर इसको सेलेक्ट करता हूँ, फिर आपको यहाँ से परपेंडिकुलर ले लेना है एंड then okay कर देना है। ओके, अब देखते हैं आगे क्या होता है। स्पेस आइसोमेट्रिक, आराम से काम कीजिए। ये देखिए हमारा आ, हो तो गया है बट किधर भी जा रहा है ये हमारा, इसका लोकेशन फिक्स करना पड़ेगा। ये देख लो हमारा कैसे भी जा रहा है। तो आपको क्या करना है, मेटिंग में जाना है। ये मैंने लिया फ्रंट प्लेन और इसको सेंटर वाले एक्सिस को सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए coincident and then okay and then okay to it. ठीक है, अभी देखिए ये प्रॉपरली हो चुका है। ये देखिए हमारा एक ही जगह पर घूम रहा है और ये अपने जगह पर घूमेगा। ठीक है, अपने अपने जगह पर घूमना चाहिए। बाद में मैं रिलेशन अप्लाई करके उसको ठीक कर दूंगा। ये देख लो प्रॉपरली अपने जगह पर घूम रहा है। अभी इसको ठीक करता हूँ। ये लिया मैंने रोटेट कंपोनेंट, मैं इसको सेलेक्ट करके ज़रा रोटेट कर लिया प्रॉपरली इस तरह से, then okay कर देता हूँ। और यहाँ से मैं मेटिंग में जा जाता हूँ, फिर आपको ये ओरिजिन सेलेक्ट करना है, फिर इस ओरिजिन को सेलेक्ट करना है एंड then okay कर देना है। ठीक है, ओके। और अगला स्टेप क्या होगा हमारा, आप इसको पकड़ लो और फिर इस ओरिजिन को पकड़ लो। वन सेकेंड, मेट नहीं लिया लगता है मैंने, तो हम लोगों को फिर से इसको सेलेक्ट करना होगा और परपेंडिकुलर करना होगा। ओके, एंड now what, आप क्या कर सकते हैं, आप इस एक्सिस को सेलेक्ट कर लो और इस एक्सिस को सेलेक्ट कर लो। ये देखिए हमारा कोइंसिडेंट हो चुका है properly and then okay and then okay to it. अब ये हमारा काम परफेक्ट हो चुका है। अभी जो भी ज्योमेट्री आपको शो हो रहे हैं उसको मैं हाइड कर देता हूं, we don't need that any more. Okay, now ये हमारा परफेक्ट हो गया। ठीक है, दरअसल ये सिर्फ गियर है, अभी होल्डर्स वगैरह हमने नहीं बनाया है। और प्रैक्टिकली देखा जाए तो मैंने शुरुआत में ही बताया था कि किस तरह से हमें एक उसका सपोर्ट बनाना है। तो ठीक है, फिलहाल मैं इसको क्या कर लेता हूँ, थोड़ा अच्छे से अरेंज कर देता हूँ ताकि ये टिथ हमारा इंटरसेक्ट ना हो एक दूसरे से। ठीक है, यस, ओके, that's okay. अब इस साइड वाला कर देता हूँ मैं, यहाँ से ज़रा ड्रैग कीजिए और मैं इसको ज़रा सा ऐसे कर देता हूँ। सो बी केयरफुल, इसको इंटरसेक्ट नहीं करना है।
नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। Yes that's it. Space करता हूं आइसोमेट्रिक। चलिए अब इसको हम देखेंगे मोशन अप्लाई करके ये प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं, उसके बाद मैं उसका सपोर्ट बनाता हूं, गियर सपोर्ट, ठीक है। तो उसके लिए मैंने बताया मोशन स्टडी में जाना है। अगर ये यहाँ पर नहीं दिख रहा है तो आपको राइट क्लिक करके टूल बार में जाना है, मोशन मैनेजर में, ठीक है। चलिए तो मैं इसको जरा सा यहाँ से मैं मोशन एनालिसिस पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद मैं इस ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं 30 ले लेता हूँ, इंटर एंड then okay. उसके बाद आपको कॉन्टैक्ट में जाना है, इसके साथ ये कॉन्टैक्ट में है and then okay, then what, फिर कॉन्टैक्ट में जाना है, इसको पकड़ो और इसको पकड़ लो, ओके कर दो, ठीक है। आप चाहें तो टाइमिंग बढ़ा सकते हैं 15 second, yes. And then what, मैं लेता हूं motor, this is the motor, और मैं इस पे अप्लाई कर देता हूं motor. Now we can flip the direction as well. और आरपीएम जो है मैं सपोज 5 ले लेता हूं, rotation per second, per minute sorry, ठीक है। तो आप 10 भी रख सकते हैं, 15 भी रख सकते हैं, आपकी मर्जी, ओके। और यहां से मैं इसको ओके कर देता हूं। फिर आप इस पे कैलकुलेट पे क्लिक कीजिए और कैलकुलेट होने के बाद ये मोशन चालू कर देगा, ठीक है। थोड़ा टाइम लगता है कैलकुलेशन में, आप जितने नंबर ऑफ टीथ लीजिएगा और जैसा आपका कॉन्फ़िगरेशन होगा उसके हिसाब से ये काम करता है। सो I hope ये प्रॉपरली रन होगा हमारा, ठीक है। ये कैलकुलेशन में थोड़ा टाइम लग सकता है। तो यहाँ पर देखिएगा रिबिल्डिंग प्लीज वेट का एक मैसेज आ रहा है, so we must wait for that. थोड़ा सा आपको एक डेढ़ मिनट इंतज़ार करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि काम अगर ज़्यादा रहा तो इस तरह से आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए इंतज़ार करते हैं। तो कैलकुलेट होने के बाद ये ऑटोमेटिकली इस तरह से स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये हमारा टोटल रनिंग हो रहा है। और आप इसको घुमा के देख लीजिए कि टिथ टू टिथ अच्छे से मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आप देख सकते हो। ये देखिए इधर का भी सही से हो रहा है और हमारा इधर का भी प्रॉपरली मैटिंग हो रहा है, ठीक है। आप फिर से चेक कर सकते हैं, प्ले फ्रॉम स्टार्ट 15 सेकंड का हमने लिया था तो 15 सेकंड का ये हमारा रोटेशन चलेगा। ये आप देख सकते हैं कितना प्रॉपर आया हुआ है सब कुछ, ठीक है। कैलकुलेशन में मे बी थोड़ा टाइम लग सकता है, डिपेंड करता है आपके कंप्यूटर के कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर। तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अगर ये प्रोसेस आपको नहीं समझ में आया एक बार में तो आप ज़रूर रिपीट करके देख लीजिएगा, ठीक है।
अब बात करते हैं जरा इसके होल्डर का, ठीक है, यानी जिस पर ये गियर्स हमारे लगने वाले हैं। तो उसके लिए हमें कुछ भी नहीं करना है, जैसा मैंने टॉप डाउन असेंबली में बताया था वैसा ही एक यहाँ न्यू पार्ट लेना है और इधर आके क्लिक कर देना है, ठीक है, स्पेस एंड आइसोमेट्रिक। अब आपको क्या करना है, इस पे राइट क्लिक करके यहाँ एडिट में जाना है। ओके, अब आपको क्या करना है, यहाँ से फ्रंट प्लेन और स्केच ले लिया मैंने, स्केच स्पेस एंड नॉर्मल, ठीक है। अब चलिए यहाँ पर हम लोगों को पूरा काम करना है, तो देखिए कैसे करते हैं। सो सबसे पहले तो आप यहाँ से क्या कर लो, सेंटर लाइन ये लेता हूँ इन्फिनाइट लेंथ, और यहाँ आपको एक सेंटर लाइन ले लेना है। आप चाहो तो यहाँ मॉडल में जा सकते हो, हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। स्पेस करके नॉर्मल करेंगे, फिर आप इसको सेलेक्ट कीजिए, इसके साथ आप कोइंसिडेंट कर दीजिए, ठीक है। बाकी का काम आपको क्या करना है देख लीजिए। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे ऐसा ऐसा ऐसा, इस तरीके से मैं लेता हूँ, ठीक है। इस तरह से मैंने प्रोफाइल ले लिया। ओके, अब चलिए मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसको सिमेट्रिक कर देता हूँ। दरअसल हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी हमेशा, ठीक है, हवा में थोड़ी ना वो हमारा असेंबल होने वाला है, ठीक है। सो इसलिए हमें इसको बनाना ही पड़ेगा और इक्वल भी कर देता हूँ। चलिए अभी डायमेंशन डालना है हम लोगों को, तो ये रहेगा मेरा सपोज 1200 के आसपास ले लिया मैंने। और आपका अगर दिल चाहे तो यहाँ से पकड़ के इसके बीच में, या तो फिर क्या कर लो, डिस्टेंस डालता हूँ मैं, ये यहाँ से यहाँ तक मैं सपोज 50 का ले लेता हूँ। ओके, और ये जो रहेगा हमारा 150, ये हमारा कितने का है, 150 का क्या, अच्छा ये डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर अब यहाँ पर भी मैं 50 का ही ले लेता हूँ, जितना ऊपर लिया है मैंने उतना का ही ले लिया, इधर तो उतना ही होगा। अभी मैं इसको पकड़ के इसके बराबर ये 700 या 800 का आसपास ले लेता हूँ, ठीक है। ठीक है, अभी मैं इसको पकड़ लेता हूँ और ये देख बराबर है। अभी मैं यहाँ से यहाँ तक का डाल देता हूँ, ये 150 का था, 150 डाल देता हूँ मैं, ठीक है। लुकिंग ग्रेट, अभी कोई परेशानी नहीं है इसमें। और काम एक कर लेते हैं ज़रा सा, यहाँ से ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा और फिर ऐसा मैंने एक प्रोफाइल लिया।
अब मैं ज़रा इसको बाहर की तरफ लेता हूँ, इसको भी बाहर ले लिया, इसको भी बाहर ले लिया और सेलेक्ट कंट्रोल सेलेक्ट सेलेक्ट, यहाँ से मैं कर देता हूँ सिमेट्रिक। दोनों के बीच का एंगल डाल देंगे प्रॉपरली, ठीक है। यहाँ से आप 135 सपोज, ओके, then यहाँ से यहाँ भी ले लेता हूँ 135, ओके। और बाद में आप क्या करते हैं, इसको सेलेक्ट करो एंड then इसको सेलेक्ट करो, यहाँ से 170 ले लो, ठीक है। और फिर हम क्या करेंगे, इसको पकड़ के इसके साथ 200 का ले लेता हूँ, ठीक है। अब कोई दिक्कत नहीं है, मैं यहीं से ही पकड़ के ऐसा कुछ ले लिया, ओके। मैं इसको पकड़ के एक्चुअली 460 का ले लेता हूँ, बस इतना ही कर देता है, बाकी का जो है काम हम बाद में कर लेंगे। एग्जिट करूँगा और देखते हैं, यहाँ से एक्सट्रूजन में जाता हूँ, इसको पहले लेता हूँ मैं, चलिए मैं 500 का ले लिया और यहाँ से मिड प्लेन कर देता हूँ, ठीक है। ये हमारा हो चुका, ओके ओके कर देता हूँ। फिर बाद में आपको यही स्केच सेलेक्ट करना है, then extrude normal जो लेते थे ना हम लोग वैसे ही करना है। आप इसको पकड़ सकते हैं आराम से, और नहीं हो रहा है, आपको रीजन लेना है, then specify region, here you can see, फिर से लेता हूँ मैं, okay, yes we can see here. ये हमारा थोड़ा सा माउस को इधर उधर हिला के देखेंगे हम लोग, यस ये हो गया। एंड then what, ये हम ज़्यादा नहीं लेंगे, हम यहाँ से 200 का लेंगे, ठीक है। और यहाँ से मिड प्लेन एंड then ये भी हम लोगों को लेना है एक्चुअली, बट उसके लिए हम बाद में देखेंगे कितना लेना है कितना नहीं। सो चलिए इतना मैंने ले लिया। सपोज आप चाहो तो 150 का भी रख सकते हो, नो प्रॉब्लम। ओके, एक और बार स्केच लेता हूँ, एक्सट्रूड में जाता हूँ, we are going to select this one और इसका हम 500 ले लेंगे पहले जैसा, ठीक है। And here you can see ये हमारा पूरी तरह से आ चुका है, आप देख सकते हैं। अब अगला चीज क्या करना है हम लोगों को, बाद में आप चाहो तो फिलेट वगैरह इन सब में डाल सकते हैं, फिलहाल हम इसको नहीं डालते हैं, एज it is रहने देते हैं, टाइम बहुत लग जाएगा। अब हम लोगों को क्या करना है, इस फेस में जाना है, सॉरी इसको, हाँ इस फेस पे जाना है, स्केच स्पेस नॉर्मल, और यहाँ से मैं ज़रा सा इसको ओपन कर लेता हूँ। अभी ज़रा सा गौर से देखिएगा, कि मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से कन्वर्ट किया और ओके किया, ठीक है। यहाँ पर हमारा ये लिया convert, select and then okay, एक ये हो गया। और दूसरा जो है मैं इसको भी कन्वर्ट कर लेता हूँ, ओके। यहाँ से मैं ज़रा इसको ऐसे कर लिया, ठीक है, दिख रहा है आपको प्रॉपरली। अब चलते हैं ज़रा इसको एक्सट्रूड, एक्सट्रूड करेंगे। तो ये जो लेना है एक्चुअली इसको मैं हटाता हूँ और सिर्फ बाहर वाला लेता हूँ। ये हमारा सिर्फ और सिर्फ 50 रहेगा, इसके साथ चिपका हुआ होना चाहिए, एंड then okay. और फिर मैं इस स्केच पे सेलेक्ट करता हूँ, एक्सट्रूजन में जाता हूँ और इस बार हम ये जो अंदर वाला है मैं इसको डिलीट करूँगा और अंदर वाला सेलेक्ट करता हूँ। फिर आप यहाँ से अप टू सरफेस ले सकते हैं and we are going to select this pinion face and then okay to it. ये देख लीजिए हमारा एक साइड का पूरी तरह से बनके हो गया है तैयार। और हम लोग क्या करेंगे, इसको मिरर करेंगे। तो कैसे करते हैं मिरर, इसको सेलेक्ट करूंगा फिर इसको सेलेक्ट करूंगा, ठीक है। फिर आप यहाँ से मिरर ले सकते हैं और बाद में यहाँ से पकड़ के आप क्या कर लो, ये राइट प्लेन, उप सॉरी मुझे इसका वाला लेना है एक्चुअली, ये वाला राइट प्लेन लेना है एंड then okay. Assembly वाला नहीं, इस पार्ट का राइट प्लेन लेना है। तो ये काफ़ी अजीब सा हो गया है, we don't need that actually. अभी मैं फिर से अंडू करता हूँ, मैंने इसको लिया और इसको लिया, यहाँ से मिरर, फिर आप क्या कर लो, ये लेता हूँ right and here we got it, okay. अब ये कैसे टच हो रहा है, ये टच तो नहीं होना चाहिए था हमारा। अंडू करता हूँ मैं, हमारा ये टच बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, तो क्यों हो रहा है ये? अच्छा ठीक है, मैं एक बार फिर से चेक करता हूँ। इस one second, and this is and this is. अभी मैं मिरर में जाता हूँ, मिरर में जाने के बाद ये हमारा लास्ट पार्ट, ऑफ सॉरी ये हमारा ये पार्ट है ना हमारा, सो that's it. अभी हम इसका जो है वो राइट प्लेन लेते हैं, ऐसा ही दिखना चाहिए हमारा। देखो ये प्रॉपरली दिख रहा है एंड then आप ज्योमेट्री पैटर्न कर सकते हैं, no problem, and then okay to it. Yes perfect आ चुका है, ये आप देख सकते हैं परफेक्ट आ गया है हमारा। एक और चीज़ करना पड़ेगा हम लोगों को, इस फेस पे जाना है, स्केच में जाना है, स्पेस एंड नॉर्मल, ठीक है। अभी हम लोगों को क्या करना है, कन्वर्ट एंटिटी। अभी आपको और यहाँ पे आपको प्रॉपरली सिलेक्शन करनी पड़ेगी। Select this one and this one, okay yes. देखिए हमारे पास दो सर्कल जो है आ चुका है। अब यहाँ से ओके कर देता हूँ। फिर हमके क्या करना है, हम लोगों को यहाँ से एक्सट्रूजन में जाना है। नाउ डिलीट दिस, यहाँ से डिलीट कीजिए और मैं सिर्फ सर्कल को लेता हूँ और ये हमने सिर्फ 50 ले लिया है, बराबर आ चुका है। ओके, और फिर से मैं जाता हूँ, इसको सेलेक्ट करूँगा, फिर यहाँ से एक्सट्रूजन में जाता हूँ और इस बार भी हम क्या करेंगे, यहाँ से डिलीट करेंगे और अंदर वाला ले लेते हैं यहाँ से। बाद में आपको क्या करना है, up to surface, up to surface मतलब इस फेस तक, and then okay to it. And here we can see what we have created now. तो देखिए इसकी मदद से क्या है, आप आराम से असेंबलीज वगैरह कर सकते हैं प्रॉपरली, ठीक है। अभी चलिए मैं ज़रा सा क्या कर लेता हूँ, फिलेट वगैरह डाल देता हूँ ताकि हम लोगों को ज़्यादा परेशानी ना हो और स्मूथ दिखे हमारा। चलिए भाई इस तरीके से मैं ले लेता हूँ और ये भी मैं ले लेता हूँ, इसको भी ले लिया, लुकिंग नाइस। 25 30 50 100 भी ले सकते हैं, 50 भी ले लेते हैं, चलिए ठीक है। ओके नाउ अगर चाहो तो इसमें भी आप अप्लाई कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। आप यहाँ से भी ले लो, यहाँ से भी ले लो, यहाँ भी ले लो, यहाँ भी ले लो, लुकिंग वेरी नाइस, ठीक। इस तरीके से आप कर सकते हैं। ये सारे जो हैं आप बड़े आसानी से बना सकते हो, लुकिंग नाइस। ओके ठीक है, इतना ही लेते हैं फिलहाल। और ये देख लो हमारा काम हो चुका है। अगर आप चाहें तो एक झटके में यहाँ से मैं 10 का ही ले लेता हूँ, या तो 20 का ले लिया, चलो 25 ले लेता हूँ। और इसको सेलेक्ट करके पूरा का पूरा अप्लाई कर दिया। और फिर बाद में आप इसको भी ले सकते हो पूरा का पूरा। यहाँ पर जाके एरर आ जाएगा, so we don't need that, delete कर देता हूँ। ये हो चुका है, and then close it. Okay, now looking very nice. अब आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से इसको सेलेक्ट कीजिए, ये हमारा नहीं हो रहा है, ठीक है, तो रहने देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आ, बस हमारा ये काम हो चुका है। Even we can apply some colours और मटेरियल्स, जो भी आपको चाहिए, पेंटेड चाहिए पेंटेड ले लो, आप डबल क्लिक करें, इसको सेलेक्ट करके आप चाहो तो अप्लाई कर सकते हो, या तो फिर इसको डायरेक्ट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर जाएंगे and we can select any colour from this list और यहाँ से आपको ओके कर देना है। ये रहा इसका टोटल डायलॉग बॉक्स, आप ले सकते हैं, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर जो है फिलेट मैंने नहीं लिया गलती से, यहाँ पर भी नहीं लिया, तो आपको क्या करना होगा, फिर से आपको सेलेक्ट करके इधर एडिट में जाना होगा एंड then हम यहाँ पर फिलेट को सेलेक्ट करके इसमें एडिट फीचर जाएंगे और आपको यहाँ पर सिलेक्शन कर लेना है। एक और जगह कहाँ है भाई हमारा, और यहाँ पर भी है, ठीक है। देन व्हाट, ये आप ले सकते हो। सपोज ये मेरा 50 का था शायद, है ना, गलती हो गई। यहाँ पर कौन सा था हमारा एडिट फीचर, ओके, ऐसा और ऐसा कर देते हैं, देन ओके कर दिया। स्पेस एंड आइसोमेट्रिक ये हो चुका, फिनिश कर देते हैं। तो ये देख लीजिए हमारा काम हो गया है। अभी आप चाहें तो इस पार्ट को भी सेव कर सकते हैं। इवन आप यहाँ से अपडेट कीजिए, मोशन स्टडी में जाइए और इसको स्टार्ट कीजिए, वैसे ही काम करेगा ये, लेकिन अभी जो है वो मोर एक्यूरेट लगेगा, हर चीज़ जगह पर लग रहा है, है ना, कोई इधर का उधर नहीं। Here you can see it is looking very nice, ठीक है ना। तो आई होप ये दो गियर के एग्जाम्पल हमने बड़े ही अच्छे से समझ लिया है। आप इसकी प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा और दिक्कत आए तो हमें ज़रूर कॉल कीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट मेट के साथ। Thank you for this session, thanks for joining digital CAD solutions. Bye bye, good day, take care.